नमस्कार, मैं हूं मुर्तज़ा खान और आप देख रहे हैं Murtaza Stories. aam aadmi party के अध्यक्ष arvind kejriwal ने एक बार फिर congress से गठबंधन करने के लिए rahul gandhi के सामने प्रस्ताव रखा है। उन्होंने इस बार delhi में नहीं, हरियाणा में congress से गठबंधन करने के लिए प्रस्ताव रखा है। वहीं बता दूं कि प्रस्ताव रखते हुए arvind kejriwal ने कहा है कि मोदी और शाह की जोड़ी को हराने के लिए सभी दलों को एक साथ आना चाहिए, इस पर rahul gandhi विचार करें। arvind kejriwal ने ट्वीट करते हुए rahul gandhi को लिखा है कि देश के लोग अमित शाह और मोदी की जोड़ी को हराना चाहते हैं और aam aadmi party, जेजेपी और congress अगर हरियाणा में गठबंधन करके लोकसभा चुनाव 2019 लड़ती है तो बीजेपी 10 की 10 लोकसभा सीट हरियाणा में हारेगी। वहीं मैं आपको बता दूं, arvind kejriwal ने कुछ दिन पहले delhi में congress से गठबंधन करने के लिए rahul gandhi के सामने प्रस्ताव रखा था। rahul gandhi के घर इसके लिए बैठक भी होती जिसमें congress delhi की अध्यक्ष sheila dikshit शामिल हुई थी और भी congress के बड़े नेता शामिल हुए थे, जिसमें यह फैसला लिया गया था कि congress पार्टी delhi में aam aadmi party से गठबंधन नहीं करेगी लोकसभा चुनाव 2019 के लिए। फिर aam aadmi party के अध्यक्ष arvind kejriwal ने यह कहा था कि congress बीजेपी को फायदा पहुंचाना चाहती है, इसलिए उसने delhi में aam aadmi party से गठबंधन नहीं किया है। अब देखना यह है कि arvind kejriwal ने हरियाणा के लिए प्रस्ताव रखा है rahul gandhi के सामने, इस पर rahul gandhi विचार करते हैं नहीं, ये तो टाइम ही बताएगा। चलिए आप मुझे नीचे COMMENT बॉक्स में बताइए आप क्या सोचते हैं इसके बारे में, क्या congress जो अध्यक्ष हैं rahul gandhi इस गठबंधन करेंगे aam aadmi party से हरियाणा में नहीं? आप मुझे नीचे COMMENT बॉक्स में जरूर बताइए। अगर आप मेरी ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो मेरे Facebook page को जरूर LIKE करेगा। अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबा देना ताकि मैं जब भी नई वीडियो लेकर आऊं तो आपको पता चल जाए। चलिए इस वीडियो में इतना ही, नमस्कार।